पुलिस की सख्ती के बावजूद मध्य nagpur में सरकारी अनाज की तस्करी थमने का नाम नहीं ले रही है। जोन तीन के दल ने तहसील और शांतिनगर थाना परिसर में अनाज तस्करों के वाहनों को पकड़ा है। विशेष दल ने शांतिनगर थाना परिसर में तीन वाहनों को सरकारी अनाज के संदेह में जांच के लिए रोका। वाहन में दो टन चावल और एक टन गेहूं था, जिसकी सरकारी होने का पता चल रहा था।
वाहन में दो टन चावल और एक टन गेहूं था, जिसकी सरकारी होने का पता चल रहा था। वाहन के साथ गोलू उर्फ मोहन, दशरथ पराते, आबिद हमीद हुसैन मौजूद थे। पुलिस ने वाहन चालक किशोर सहारे, इरफान वजीर शेख और राकेश वर्मा से पूछताछ की तो वह संतोषजनक जवाब नहीं दे पाए। इस तरह तहसील थाना परिसर में एक वाहन से दो टन चावल मिला। वाहन चालक हफाज पठान, अशफाक पठान खरबी की सूचना पर एक गोदाम पर दबिश देकर दो टन चावल बरामद किया गया। दोनों ही कार्रवाई में देर रात तक एफडीए के अधिकारी जांच में जुटे हुए थे। सूत्रों के अनुसार तहसील थाने में दर्ज प्रकरण में चंद्रशेखर भिसीकर, अमोल भिसीकर, मोनू पठान, सोनू पठान, सतीश निर्मलकर, हिमांशु अग्निहोत्री और जय अग्निहोत्री को पुलिस खोज रही है। यह चावल मिड डे मील योजना के तहत जारी होने का पता चला है। जोन तीन के डीसीपी गजानन राजमाने अनाज तस्करी को लेकर बेहद सख्त है। उनके निर्देश पर ही कालाबाजारी के खिलाफ अभियान चलाया जा रहा है। इसके बावजूद कालाबाजारी जारी होने की वजह चर्चित बनोदे बताया जा रहा है। बनोदे की सरकारी विभाग और स्थानीय पुलिस में गहरी पेट है। वह रोज लाखों की राशन की बिक्री करता है। राशन दुकानदारों के अलावा गोदाम से अनाज का परिवहन करने वाले वाहन चालक उसके जुड़े हैं। कई मामलों में लिप्तता उजागर होने के बाद बनोदे को बचा लिया जाता है। उसके एक छत्र वर्चस्व से कालाबाजारी में गैंगवार भी हो सकता है। उसकी तर्ज पर पठान बंधुओं का उत्तर nagpur में कब्जा है। वह भी पेशेवर खिलाड़ी है। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसी, BCN news nagpur.